गुपाल के कॉंग्रेस कारेले में देश के पूर्व प्रधान मंत्री और कॉंग्रेस नेता सवर्गिया राजीव गांधी की तस्वीर के साथ लापरवाही करने का मामला सामने आया है 21 माई को कॉंग्रेस कारेलय में देश की पूर्व प्रधान मंत्री राजीव गांदी की पुन्नतिती मनाई गए थी जिसमें उनकी तस्वीर पर पुश्प चढ़ा कर सभी ने उनके श्रत्भांजली अर्पित की थी लेकिन कारेकरफ खत्र होने के बाद किसी ने भी उनकी तस्वीर को उच्utan जगह रखना जवरूरी नहीं समझा सारे नेता कारेकरफ के बाद अपने अपने घर चले गए और अभने दिन यहां तस्वीर कारेलय के टॉलिट की दर्वाजे के बहार रखी नजर आई टॉलिट के दर्वाजे पर राजिव गांदी की तस्वीर देखकर वहां मौजूद मीडिया कर्मियों ने इसकी तस्वीर लेनी जैसे ही इसकी सुचना कॉंग्रेस कारेकरताओं को मिली तो हड़कम मच गया हाला कि इसके बाद तस्वीर को वहां से हटा दिया गया घटना का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है कारेकरताओं से इस घटना के बारे में पूछे जाने पर वे सपाई देते हुए नजर आए अपनी गदी पर परदा डालते हुए कॉंग्रेस नेता मानक अगरवाल ने कहा कि यह किसी शरार्थी तत्व की पर दूथ है अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करें सस्क्राइब करें और शेयर करें